ओम नमा शिवाय आत्मा त्वम गिर्जामती सहचरा प्राण सरेरं ग्रहं पूजा ते विशयो पभोगर चना नेद्रा समाधे स्थित्य संचार अपदयो प्रदक्छन वेदे स्तोत्नानी शर्वागेरो यत्यत कर्म करो मितत्त दखिलम संभोस्तवाराधनम नमस्कार दर्सको आप देख रहे हैं न्यूज वर्ड इंडिया आपके साथ मैं हूँ पंडित चंद्र शेकर सर्मा दर्सको सबसे पहले मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूँ पहले मेरे द्वारा की गई सापता ही एक भविश्यवानी सुक्रवार को प्रशारित होती थी लेकिन अब नए साल पर हमने इस समय को बदल दिया है अब ये भविश्यवानी सुक्रवार को नहीं बलकि सौमबार को प्रशारित की जाएगे यहां आप पाएंगे सप्ताह करासी फल कैसा होगा आपका सप्ताह किसे मिलेगा प्यार किसका चलेगा ब्यापार और केरियर में किसे मिलेगी उडान किसे मिलेगा धन अपार हर वर्ग के लिए जानिये साप्ताह करासी फल मेश रासी वालो किसी को दिया हुआ पैसा बापिस मिल जाएगा खुद के खानपान पर नियंतर रखने से स्वास्त अक्षा बना रहेगा कोई महत्पूर्ण समारोह अटेंडेंड नहीं कर पाएगे आप निरासा जनक महसूस करेगे मगर इस्थिती में सुधार नहीं लापाएगे काम पसंद नहीं आने के संकेत है आप गोसिप के सिकार हो सकते हैं कोशिश करें इन फिजूल की वातों से दूरी वनाए रखें आपके लिए एक उपाए है आप गुर जनों की सीवा करें ब्रहमणों का आसीर वाद ले ब्रशवरा सीवा ले आफिस में मिली उपलबदियां आपको उसाहित कर देगी सिक्षा के छेतर में आपकी आकांचाएं बिना किनी कटनाईयों की पूरी होगी सोसल सरकल में आप अपने दोस्तों से मिलने जुलने का और उनके साथ समय व्यतीत करने का पिलान करेंगे आप परवार वालों के साथ मिलकर किसी प्रोग्राम का आयू जनक करने में सक्चम होगे हेल्थ और फिटनेस पर अपना ध्यान केंद्रित करके उस पर डटकर काम करने की आवश्यक्ता है जिम या फिटनेस रुटीन से ही फायदा हो सकता है शब के साथ विताया समय आपको तरो ताजा कर देगा आपके लिए उपाय है आप शौमबार को शिवलिंग पर दूद चड़ाएं मिथोन राशी वाले आपकी अच्छी पढ़ाई करने की छमता को आज मानिता मिलेगी और सिख्छा के छेतर में आप कुछ खास हासिल कर पाएंगे जिन व्यक्तियों की लव लाइफ धीमी गती से चल रही थी अब भेर रखतार पकड़ती नजर आएगी और आपको उत्साहित करेगी निजी जीवन में आए परवर्तन को किसी भी तरीके से अपने आप पर हावी ना होने दे क्योंकि बेबाद में आपके लिए लावकारी शिद्ध हो सकती है आप इसमें आपको किसी कमिटी या बोर्ड का मेंबर वनाए जाने के संकेत है आपके लिए उपाय है आप हरी मूं का बुधवार के दिन दान करें करकराशी वाले सिक्षा के छेत्र में चात्रों के लिए परिष्थितियां काफी अनकूल रहेंगी सोसल सरकल में आपका हेलपफुल नेचर आपको लोक प्रिय बनाएगा परवार के किसी युवा को आप प्रभावित करने में सफल होंगे प्रेमी या प्रेमका के साथ समय विताना आपकी लव लाइफ के लिए बेहद लाव दायक सिद्ध होगा ब्यवसाइक जीवन में सह कर्मियों के साथ काम करना ना कि उनका नेतरत करना आपके हितमे कारगर शावित होगा आपकी कारिशयली और आपके जटपट काम करने का तरीका आप इसमें सीनियर को काफी इंप्रेस करेगा प्रमोर्शन के भी आसार हैं आपके लिए उपाय है आप शनिवार के दिन बहते हुए दरिया में कुछ सिक्के फूल के साथ डालें सिंगरासी वाले आफिस में कारिक को प्राथमिक्ता देने ही आप अपनी वाकी सवी समस्यां को व्यवस्थित तरीके से हल कर पाएंगे सिक्षा के चेत्र में छात्नों को पढ़ाई से जोड़े होने का कोई व्यतर विकल्प जल्दी ही मिलने की संभावना है आपकी आवेसकता की अनुसार निवेश का कोई नया ओप्शन आपके सामने प्रस्तुत हो सकता है जिसे हाथ से न जाने दे अच्छे स्वास्ट को वनाई रखना आपका उद्देश से वन जाएगा और आप इसे प्राप्त करने में अपनी पूरी महनत लगा देंगे सोशल गैदरिंग में किसी की असंभेदन सीलता आपको दुखी कर सकती है आपके लिए उपाय है आप ब्रस्पतिवार को भगवान विश्णू के लिए पीला फूल चड़ाएं कन्यारासी वाले सिख्छा के छेतर में कन्फ्यूजन की इस्थिती बनी रहेगी पर आप सही निर्णे लेने में काम्याब होंगे किसी सामाजिक कारिक्रम में सामिल होना आपको मानशिक बसारी रिक रूप से ठका सकता है मगर आप फिर भी उसका पूरा आनंद लेंगे आर्थिक रूप से यह सप्ता आपके लिए अनिकूल नहीं है इसलिए थोड़ा सतर्क होना आवश्यक होगा लव लाइफ काफी मनुरंजक सावित होगी आपके पार्टनर आपके लिए कुछ एकस साइटिंग प्लान कर रहे होंगे आपके लिए उपाय है आप पीपल के पेड़ पर जल चड़ाएं तुलाराशे वाले ब्यवसायक जीवन में आप अपने आपको सावित करने का हर संभव प्रियास करेंगे जो की वेकार नहीं जाएगा किसी प्रतिष्ठित विश्व विद्याले में एडमिसन लेना कुछ छात्रों के लिए संभव होगा परवार में किसी विवाह योग व्यक्ति के लिए जल्द ही परने सूत्र में बंधने की संकेत है पहले से जो कपल्स रिलेशन्सिप में हैं वे अपने संबंद को अगले इस्तर पर ले जा सकते हैं दोस्तों के साथ घूमने जाने की संभावना है और उनके साथ बिताया समय आपके लिए काफी मनुरंजक होगा आपके लिए उपाय है आप एक सूखा नारियल उस पर लाल कपड़ा लपेट कर हनुमान जी के मंदिर में रख दें ब्रस्चिक रासी वाले ब्यवसाइक जीवन में कुछ एड़ जेस्ट मेंट्स करने पड़ सकते हैं मगर उनसे आपके काम में कोई दिक्कत नहीं आए फिजूल खर्च से आपका मासिक वजट गड़वडा सकता है इसलिए सोच समझकर पैसों का उप्योग करें अपनी रुटीन लाइब से हटकर कोई पसंदीदा काम करने के लिए आपके द्वारा ब्रेक लिए जाने के संकेत हैं किसी की साधी या कोई पार्टी में सामिल होने का निमंतरन मिलने की संभावना है अपने प्रेम शंबंदों को और रोचक बनाने के लिए आप अपने पार्टनर से के साथ कुछ नई पिलान बना शक्ते हैं आपके लिए उपाय है आप राम मंदिर में जाकर घी का दिया जलाएं धनूरा सीवाले कोशिस करें कि मेहनस से सफलता हासिल हो जल्द से जल्द अमीर वन्य की उम्मीद में किसी संदिक्द इसकी में निवेस करने से आपको अच्छी खासी रखम गवानी पड़ सकती है घाटा हो सकता है मान हानी भी हो सकती है इसलिए आपको उपाय वताते हैं आप सनी मंदर में जाकर सरसों के तेल का दिया जलाएं मकर रासी वाले ब्यवशायक जीवन में काम्याब होने के लिए और सीनियर्स पर अपनी छाप चोड़ने के लिए आपको अपना 101 प्रत्शत देना पड़ेगा आफिस में काम करने वाले सहकर्मी के साथ आप प्रेम में पड़ सकते हैं और एक उसाहित करने वाले नए रिस्ते की सुरुवात भी कर सकते हैं आफिस में मिली छुट्टियों का सही इस्तिमाल करते हुए आप अपने परवार के साथ घूमने जाने की यूजना भी बना सकते हैं ओफिस से आने जाने के लंबे रास्ते को ते करने से समय वचाने के लिए आप आसपास रहने के वारे में बिचार कर सकते हैं मतलब कि आप घर का परवर्तन भी कर सकते हैं आपके लिए उपाय है आप गणेस अथर्व सीर्ज का पार्ट करें। कुम्भराशी वाले, आप अपने ओफिस के आस्पा सिप्ट होने के वारे में गंभीरता से सूचें। इस्थान परवर्तन का योग है। जो फिर से सेब में आना चाहते हैं वो पोश्टिक आहार और एकसरसाइज का सहारा लेगे। खर्च करने के लिए आपके पास ज्यादा पैसे ना होने से आपको निरासा होने के संकेत हैं। ब्यवशाइक जीवन में आप अपने आपको मजबूती से इस्थापित करने में सक्चम होंगे और सीनियर्स को अपने काम से मोहित करने के ओफिस में किसी प्रतुदवन्दी को सह कर्मी से आगे बढ़ने के लिए अच्छा परदर्शन करेंगे। प्रेम शम्मंदों में और मिठास लाने के लिए ब्रेक की आवश्यक्ता को समझते हुए आपके पार्टनर आपको इस्पेस देंगे। आपके लिए उपाय हैं आप रवीवार के दिन शूरी को लाल पुस्प डाल कर अर्ग कर दें। मेन रासी वाले परवार वालों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। आपकी सकार आत्मक और मनुरंजक परसनाल्टी आपको आपके सोसल सरकल में लोक प्रिय बना देगी और आपके परचितों का दायरा बढ़ा देगी। लोंग डिस्टेंस में रह रहें कपल्स अपने प्रेम शम्मंद को एक नया रूप दे सकते हैं और विवाह वद्ध होने की भी सोच सकते हैं। जिन दोस्तों से आप बरसों से नहीं मिले हैं उनसे जल्द ही मिलने की संभाव ना है। स्वास्त भी संतों जनक रहेगा। आपके लिए उपाय है आप राम रक्षा इस्तोत्र का नित्य पाठ करें। नमस्कार ओम नमस्षिवाय आज के लिए वस इतना ही। अब फिर हाजिर होते हैं अगले एपिसोड में भविश्यवाडी के साथ।